आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न में बोला जा रहा है कि एक वस्तु आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर गति कर रहा है। अब एक चक्कर पूर्ण करने के पश्चात उसके द्वारा तय की गई दूरी तथा उस वस्तु द्वारा उसके स्थिति में परिवर्तन या विस्थापन कितना होगा, ये हमें पूछा जा रहा है प्रश्न में। तो देखिए, इसके लिए हमने क्या कर लिया, वृत्तीय पथ की रचना हमने देख ली है कि यहाँ पर एक वृत्तीय पथ है। वृत्तीय पथ पर उसके केंद्र को हमने प्रदर्शित किया है यहाँ पर ओ से, और उसके त्रिज्या को हम प्रदर्शित करने वाले हैं यहाँ पर आर से, ठीक है, स्मॉल are से उस वृत्तीय पथ के लिए। तो हमने यहाँ पर बना दिया वृत्तीय पथ, वृत्तीय पथ, ठीक है। वृत्तीय पथ पर कोई एक वस्तु, वस्तु की स्थिति हमने रख ली है प्रारंभिक रूप से यहाँ पर, ठीक है। वस्तु की स्थिति, स्थिति के लिए हम उसे x के रूप में प्रस्तुत कर रखे हैं, xt के रूप में हमने उस जगह को रख दिया कि t समय पर उसकी स्थिति xt के रूप में प्रस्तुत होती है, ठीक है। T समय पर, t समय मतलब t सेकंड हम ले, हमने ले लिया। अब इसके बाद जैसा बोला जा रहा है, एक पूर्ण चक्कर के पश्चात यहाँ पर वस्तु की स्थिति पहले प्रारंभिक रूप से थी, उसने एक चक्कर लगाया, पूर्ण चक्कर लगाया, तो उसके द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी। तो देखिए, जो वस्तु है वो इस वृत्त, वृत्तीय पथ में परिधि के अनुदिश ही गति करती है और परिधि के अनुदिश गति करते हुए वापस अपनी स्थिति पर आती है। वापस अपनी स्थिति पर आती है तो उसके द्वारा लिया गया समय यदि हमने यहाँ पर टी डैश के रूप में प्रस्तुत किया हुआ है तो दूसरी स्थिति पर समय टी डैश हमें प्राप्त होता है, ठीक है। टी डैश सेकंड के रूप में हम उसे बोले। अब पहले के लिए वो समय क्या था, टी सेकंड था, ठीक है। टी सेकंड से टी डैश सेकंड तक उसने एक पूर्ण चक्कर लगाया, पूर्ण चक्कर लगाया तो उसने एक परिधि की रूप में या परिधि दूरी तय की है। तो तय की गई दूरी हम किसे कहते हैं, वस्तु द्वारा, द्वारा तय की गई दूरी। ये किस प्रकार है, ये वक्री पथ है, वक्री पथ वृत्त की परिधि होगी, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि को किससे स्पष्ट किया जाता है, वृत्त, वृत्त की परिधि जो होती है उसे हम लिखते हैं दो पाई आर के रूप में। देखिए दूरी किसे हम कहते हैं, देखिए वस्तु द्वारा, वस्तु द्वारा तय पथ की लंबाई, पथ की लंबाई। देखिए प्रारंभिक स्थिति से दूसरी स्थिति तक उसने लंबाई, कितनी लंबाई चली है या उस कितने पथ को तय किया हुआ है वो हमें बताता है तय की गई दूरी को। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर तय की गई दूरी का मान होगा दो पाई आर के रूप में। ये हमें बता रहा है पहले तय की गई दूरी को उस वस्तु द्वारा किसी वृत्तीय पथ पर। दूसरा हमें पूछा जा रहा है कि विस्थापन कितना होगा। देखिए विस्थापन की यदि हम बात करते हैं तो विस्थापन हमेशा स्थिति में परिवर्तन को बताता है। स्थिति में परिवर्तन कहाँ से, अंतिम स्थिति से प्रारंभिक स्थिति, मतलब पथ की लंबाई पर इसका मान निर्भर नहीं करता है, ये केवल स्थितियों पर निर्भर करता है। तो स्थिति हमारे लिए क्या हुई, ये होता है अंतिम स्थिति से प्रारंभिक स्थिति, प्रारंभिक स्थिति के अंतर को, अब देखिए, अंतिम स्थिति समय पर, समय कौन सा? समय यहाँ पर था टी डैश समय में में स्थिति देखते हैं, ठीक है। इसी तरह विस्थापन के मान को देखना है तो प्रारंभिक स्थिति या आरंभिक स्थिति मतलब टी समय पर उस कण की या उस वस्तु के स्थिति को देखा जाएगा। स्थिति, तो यहाँ पर स्थिति क्या क्या होंगी? टी डैश समय पर उसकी स्थिति थी एक्स टी डैश के रूप में, और यहाँ पर टी समय पर उसकी स्थिति थी एक्स टी समय पर। तो विस्थापन का मान यहाँ पर कितना होता है? देखिए दोनों की स्थितियां एक ही बिंदु पर दिख रही हैं हमें। एक ही बिंदु कहाँ पर है? जहां से वो चलना शुरू करती है। तो उस बिंदु पर तो उनके बीच का अंतर क्या होगा? उनके बीच का अंतर शून्य होगा। इस प्रकार विस्थापन का मान उस वृत्ताकार पथ पर किसी वस्तु के लिए तय की गए या कुल विस्थापन का मान कितना होता है? शून्य होता है। यही प्रश्न में पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।